Red velvet cookies आज हम बना के तैयार करेंगे, वो भी बिना अंडा के। आसान तरीके से इसको बनाएँगे। मैं तो इसको ओवन में बेक करूँगी। अगर आपके पास ओवन अवेलेबल नहीं है तो फिर आप इसको फ्लेम में भी बेक करके तैयार कर सकते हो। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। कुकीज़ का डो बनाने के लिए पहले हम बटर ले लेंगे। हाफ़ कप से थोड़ा कम मेज़रमेंट में हम बटर लेंगे, जो कि रूम टेम्परेचर में होना चाहिए। अगर फ्रिज में आप बटर को रखते हो तो तीन चार घंटा पहले उसको बाहर रखना है, ताकि वो रूम टेम्परेचर में आ जाए। इस तरीके से आप देख सकते हो, फ्रिज में मैं इसको हमेशा रखती हूँ, लेकिन थोड़ी देर पहले मैंने इसको निकाल के रखा था। अभी ये रूम टेम्परेचर में आ चुका है। आधा कप से थोड़ा कम मैंने बटर ले लिया है। बटर में मिक्स करेंगे हाफ़ कप पाउडर शुगर। दोनों इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिला देंगे। नॉर्मली बहुत सारे कुकीज़ ऐसे होती है, उसमें अंडा डाला जाता है, इसलिए उसका टेक्सचर भी अच्छा आता है। इसको हम बहुत सिंपल प्रोसेस में बना के तैयार करेंगे। इंग्रेडिएंट्स भी घर वाला यूज़ करेंगे, जो हमेशा हमारे पास घर में अवेलेबल रहता है, वो सब इंग्रेडिएंट्स इसमें यूज़ करेंगे। और दो तीन तरह की जो शुगर है कुकीज़ में ऐड होता है, हम एक ही शुगर नॉर्मल रेगुलर जो शुगर हम खाते हैं उसका पाउडर ही मैंने यूज़ किया है यहाँ, और अच्छे से दोनों चीज़ को मिला दिए। चार पांच बूंदे वैनिला एसेंस और उसके साथ रेड जेल फ़ूड कलर ले लेंगे। इसके लिए रेड जेल फ़ूड कलर ही यूज़ करना है, क्योंकि जेल फ़ूड कलर से प्रॉपरली आता है कलर। जो भी चीज़ हम बनाते हैं अगर जेल फ़ूड कलर यूज़ करते हैं तो उसका कलर अच्छा खासा आता है, नहीं तो पाउडर फ़ूड कलर या वाटर बेस्ड फ़ूड कलर अगर यूज़ करते हैं थोड़ा सा लाइट कलर आता है और बेक होने के बाद अच्छा दिखता नहीं है, जो भी चीज़ हो, केक हो या कुकीज हो। इसलिए मैंने जेल फ़ूड कलर का यूज़ किया है। सारे चीज़ को एक बार अच्छे से फिर से बीट कर लेंगे। इसको साइड में रख देंगे। दो टेबलस्पून ले लेंगे हल्का गुनगुना दूध। इसमें मिक्स करेंगे वन फोर टीस्पून विनेगर। विनेगर और दूध को मिक्स करके थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे। एक छन्नी ले लेंगे। एक कप मेजरमेंट मैदा में इसको बना के हम तैयार करेंगे, तो एक कप मैदा हम इसमें ले लेंगे। अभी हम इसमें मिक्स करेंगे एक tablespoon light colour cocoa powder. Dark colour cocoa powder का इसमें यूज ना करें, नहीं तो कुकीज़ का कलर अच्छा नहीं आएगा। वन फोर टीस्पून ले लेंगे बेकिंग सोडा।
तीनों इंग्रेडिएंट्स को छान लेंगे। अगर आप कोको पाउडर को यहाँ स्किप कर लेते हो तो कुकीज़ जो है ब्राइट कलर आ जाता है। कोको पाउडर को डालने से थोड़ा डार्क रेड कलर आता है। अगर कोको पाउडर ज़्यादा हो जाए तो पूरा कलर ही बिगड़ जाता है, डार्क हो जाता है रेड और अच्छा नहीं दिखता है। एक स्पैचुला में सारे चीज़ को अभी मिक्स कर लेंगे। विनेगर और दूध की मिक्स को थोड़ा थोड़ा करके डाल के इसमें मिलाएँगे। अगर कम पड़ गया दूध तो और एक दो टेबलस्पून इसमें हम ऐड करेंगे। सारे चीज़ को अच्छे से मिला देंगे। मैंने इसमें और एक्स्ट्रा मिल्क का ऐड नहीं किया है, उसमें ही हो गया ये वाला टेक्सचर। अभी हम इसको आधे घंटे के लिए रेफ्रिजरेटर में रख लेंगे, फिर उसको निकाल के हम यूज़ करेंगे। एक वाइट चॉकलेट का पीस ले लेंगे। एक्चुअली इसमें आप लोग चोको चिप्स का भी यूज़ कर सकते हो। मेरे पास चोको चिप्स अवेलेबल नहीं है और ये वाला वाइट कलर का कंपाउंड है, वाइट चॉकलेट कंपाउंड है, तो इसको मैंने ग्रेट करके निकालूँगी थोड़ा सा इसमें से और उसको यूज़ करूँगी डेकोरेट करने के लिए कुकीज़ को। चॉकलेट को ग्रेट करने के लिए ये वाला चीज़ स्लाइसर का यूज़ करेंगे। मैंने पूरा चॉकलेट का बार उठा के ले लिया है, लेकिन इतना नहीं करना है, थोड़ा सा ग्रेट करके बाकी को मैं रख लूँगी। जितना ज़रूरत होगा उतने ही ग्रेट करना है। आप देख सकते हो कितने अच्छे से ग्रेट होके तैयार हुआ है। इसको हम कुकीज़ के ऊपर डालेंगे। आधा घंटा फ्रिज में रखने के बाद मैं कुकीज़ की डो को निकाल के लाई हूँ। इसमें अभी हम कुकीज़ बनाएँगे। ओटीजी को मैंने 180 डिग्री में 10 मिनट से पहले प्रीहीट करके रखी हूँ। आप जब भी कुकीज़ बनाते हो, पहले से 10-15 मिनट पहले उसको प्रीहीट करके रखना ज़रूरी है। एक टेबलस्पून ले लेंगे हम डो को इस तरीके से। बेकिंग ट्रे में एक पीस बटर पेपर का मैंने ले लिया है। बटर पेपर के ऊपर हम कुकीज़ वाला डो को रखेंगे। एक एक टेबलस्पून इस तरीके से हम ले लेंगे पहले कुकीज़ डो को। बहुत ज़्यादा नहीं रखना है, आपका जितना बड़ा ट्रे होगा उसी हिसाब से ही आपको लेना है कुकीज़ का डो, क्योंकि ये तीन चार गुना बड़ा हो जाता है। इसमें बेकिंग सोडा हमने डाल के रखे हैं इसीलिए कम से कम एक एक इंच गैप रखना है हर कुकीज़ की डो के बीच में। इसमें मैं नौ कुकीज़ बना के तैयार करूँगी। अभी हम हाथों में थोड़ा सा साइज इसको कर लेंगे। हाथों में बटर लगा के इसको साइज करें, नहीं तो डो हाथों में चिपक जाएगा। इस तरीके से चारों तरफ से थोड़ा थोड़ा साइज कर लेंगे। ओवन अभी प्रीहीट हो चुका है 15 मिनट तक 180 डिग्री में। इसको हम बेक करेंगे 15 से 20 मिनट तक।
कुकीज़ को बेक होते हुए 10 मिनट के ऊपर हो चुका है। अब ये बहुत गर्म है, ये वाला ट्रे में निकाल के लाई हूँ। इसके ऊपर डालेंगे हम चॉकलेट को। ग्रेट करके जो व्हाइट चॉकलेट को रखे थे उसको डालेंगे। अगर पहले से हम चॉकलेट को डाल देते तो 15-20 मिनट बेक होने के बाद ऊपर से चॉकलेट जल जाता, उसका कलर भी चेंज हो जाता। इसलिए 10 मिनट बेक करने के बाद मैं इसको लाई हूँ। ऊपर हम चॉकलेट डालेंगे और 5 मिनट इसको बेक करेंगे। फिर से इसको 5 मिनट बेक कर लेंगे। कुकीज़ बनने के बाद ओटीजी से निकाल के बाहर मैंने 10 मिनट रखा था। अभी ये ठंडा हो चुका है थोड़ा सा, तो एक कुकीज़ को हम ले लेंगे और चेक करेंगे। आप देख सकते हो कितने अच्छे से बेक हुआ है और अंदर से प्रॉपर कुकीज़ वाला टेक्सचर में आया है और टेस्ट में भी ये बहुत अच्छा है। इसको एक एयरटाइट कंटेनर में रख लेंगे। एक कप मैदे में पंद्रह से भी ऊपर कुकीज़ बन के तैयार हो गया और बनाने के लिए भी कितना आसान है आपने खुद देखे। आप इसकी कवर बंद करके आठ दस दिन तक इसको खा सकते हो। तो ये वाला रेड वेलवेट कुकीज़ का रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी के बारे में आपके मन में जो भी क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में शेयर करें। इस तरीके की बहुत सारे नई नई रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और राइट साइड में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। फिर मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगी वो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन के रूप में पहुँच जाएगा।